नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 22 मई 2023। देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea page से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। देखो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक इंपॉर्टेंट रिक्वेस्ट है आपसे कि आप Telegram Channel जरूर से ज्वाइन कर लो, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, जिससे कि वहाँ पर अगर आपको कोई एक शॉर्ट टर्म में आपको अगर कोई अपडेट देना हो वीडियो से रिलेटेड तो ईजिली दे जाए, देना देना पॉसिबल हो पाए। और साथ में अगर आप पॉलिटिकल साइंस से प्रिपेयर कर रहे हो, हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम, ठीक है, एन टी ए नेट के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या कोई कॉलेज टेक्सचर, टी जी टी, P G T, इनके लिए आप प्रिपेयर कर रहे हो तो डेफिनेटली आप सब्सक्राइब कर सकते हो हमारा Gargi Classes 2.0, जहाँ पर प्रद्युमन सर जो हैं वो क्लासेस लेते हैं रेगुलर बेसिस पे। ओके, तो आप वो ज्वाइन कर लो ज़रूर से, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में जो आर्टिकल्स हम डिस्कस करेंगे उनकी बात करें। एक तो देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट ने सुप्रीम कोर्ट के रीसेंट वर्डिक्ट को ओवरटर्न करने के लिए एक ऑर्डिनेंस डिक्लेयर किया है, तो उसको लेकर के आर्टिकल है, ठीक है, ये दिल्ली को लेकर के ये आर्टिकल है, ठीक है, एनसीटी दिल्ली। दूसरा हम देखेंगे कि क्लाइमेट चेंज जैसी प्रॉब्लम्स को हम फेस कर रहे हैं तो उसको टैकल करने में विमेन का रोल बहुत इंपॉर्टेंट है, तो उनका पार्टिसिपेशन होना चाहिए जो भी हाई लेवल प्लेटफॉर्म्स है उनमें। और फिर एक आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे जिसमें देखेंगे कि इन्वेस्टमेंट सिनेरियो क्या है इंडिया में, ठीक है जी। तो तीन इश्यूज हैं, देखते हैं इनको। फर्स्ट आर्टिकल है Hijacking Delhi. देखो, सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा फ्राइडे को एक ऑर्डिनेंस डिक्लेयर किया जाता है। ऑर्डिनेंस मतलब हो गया कि जब पार्लियामेंट के दोनों हाउस या कोई एक हाउस सेशन में नहीं हो तो उस टाइम पर अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आए तो सरकार मतलब यूनियन गवर्नमेंट जो है वो प्रेसिडेंट के through, that means council of minister president को एड एंड एडवाइस प्रोवाइड करेंगे और उसके बेसिस पे ऑर्डिनेंस डिक्लेयर कराया जा सकता है, जो कि आर्टिकल 123 के अंडर आता है। और ये ऑर्डिनेंस की जो पावर है ये equivalent to legislative legislate I mean legislative power of parliament. That means ordinance की जो uh, एक स्ट्रेंथ है, काम करने का तरीका है, वैलिडिटी है, ठीक है, वो उतनी होती है जितना कि पार्लियामेंट के द्वारा बनाया हुआ कोई कानून हो। तो इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने पार्लियामेंट का सेशन अभी चल नहीं रहा है, मानसून सेशन स्टार्ट होगा पर उसमें अभी टाइम है, कुछ हफ्तों का टाइम है, तो उस केस में यहाँ पर ये ऑर्डिनेंस डिक्लेयर कर दिया गया, जिसमें क्या है कि दिल्ली की सरकार को जो सुप्रीम कोर्ट का जो रिसेंट वर्डिक्ट है 11 मई का, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और Telegram Channel पे मैंने लिंक शेयर कर दिया है उसका, ठीक है, आप वीडियो जरूर देख लेना कि क्या वर्डिक्ट आया था, जिसमें ये था कि जो एनसीटी दिल्ली है, ठीक है, नेशनल कैपिटल टेरिटरी दिल्ली, वहाँ पर जो सर्विसेज हैं उनको वहाँ की जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है वो अपने अंडर में रखेगी, ना कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट के जो अपॉइंटीज हैं वो, जैसे कि लेफ्टिनेंट गवर्नर या दूसरे ब्यूरोक्रेट्स। तो ये जो मुद्दा है सुप्रीम कोर्ट का, इस चीज़ से सेंट्रल गवर्नमेंट बिल्कुल भी खुश नहीं थी। अब क्या किया है कि सुप्रीम कोर्ट के इस वर्डिक्ट को साइड करने के लिए क्या कर दिया है ऑर्डिनेंस में कि तीन मेंबर्स की कमेटी काम करेगी, जिसमें एक तो होंगे चीफ मिनिस्टर प्लस दो होंगे ब्यूरोक्रेट्स। और वो दो ब्यूरोक्रेट्स कौन होंगे? एक तो चीफ सेक्रेटरी होंगे दिल्ली के और एक principal secretary home ministry new मतलब दिल्ली की सरकार, ठीक, और चीफ मिनिस्टर खुद। बोले ये तीनों मिलकर के कोई भी सर्विस से रिलेटेड डिसीजन लेंगे। तो यहाँ पर एडिटर कंसर्न क्या शो करना चाह रहे हैं कि बोले इसमें मेजोरिटी वोट का प्रोविजन रखा गया है। अब मेजोरिटी वोट का मतलब तो क्या हो गया कि जिस तरफ भी दो वोट चले गए वही बात मान ली जाएगी। तो एक तरफ तो चीफ मिनिस्टर है, दूसरी तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंटेड जो चीफ सेक्रेटरी और प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं या जो ब्यूरोक्रेट्स हैं वो यहां पर अपना रोल प्ले करेंगे। तो यही मेन प्रॉब्लम आ रही है कि बोले यहां पर मेजोरिटी वोट की अगर बात आती है तो चीफ मिनिस्टर तो अकेले रह जाएंगे और जो दो ब्यूरोक्रेट्स यहाँ पर आप अपॉइंट कर रहे हो national capital capital civil service authority में, ये नाम से ऑर्डिनेंस के बेसिस पे अथॉरिटी स्टैब्लिश करने की बात की गई है, ठीक है। बोले उसमें चीफ मिनिस्टर और दो ब्यूरोक्रेट्स होंगे। अब ब्यूरोक्रेट्स तो आपको पता है अपॉइंट किसके द्वारा किया जाता है। अगर हम देखें मेन जो प्रोविजन है वो प्रेसिडेंट के थ्रू होता है सारा का सारा प्रोसेस। तो इस केस में बोला है सेंट्रल गवर्नमेंट ने हाईजेक कर लिया है दिल्ली को, जबकि पांच जजेस की कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने क्या कहा कि जी दिल्ली की जो इलेक्टेड गवर्नमेंट है उनके पास में पावर्स है कि सर्विसेज को वो कंट्रोल कर सकती हैं। वो सर्विसेज कौन कौन सी है वो आप एक बार देख लेना, लिंक Telegram Channel पे और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर्ड है उस वीडियो का। तो बोले यहाँ पर इलेक्टेड गवर्नमेंट जो डिसीजन ले पाती उन डिसीजंस को आपने इस अथॉरिटी को दे दी इस ऑर्डिनेंस के बेसिस पे, इसीलिए क्या बोला गया है हाईजैकिंग कैपिटल, दिल्ली को हाईजैक कर लिया गया है, ठीक है जी। अब आप खुद देखो कि लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं दिल्ली में, उनका अपॉइंटमेंट भी आपको पता है सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा किया जाता है, प्रेसिडेंट के द्वारा किया जाता है। तो उस वजह से कहीं ना कहीं ये प्रॉब्लम है। कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट ने 11 मई को जो रूलिंग दी थी उसमें बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट कंसिडर करते हुए कि भाई फेडरलिज्म जो है वो बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट है, इसमें दिल्ली का स्पेशल केस बनता है। नो डाउट दिल्ली एक यूनियन टेरिटरी है पर वो स्टेटहुड का भी एक काम करती है। तो बोला फेडरलिज्म का पार्ट होने के नाते सो दिल्ली की सरकार जो इलेक्टेड है, वहाँ के करोड़ों लोगों का वोट होता है, उसके बाद में इलेक्ट होती है, तो बोलो उनके पास में पावर होनी चाहिए ना कि ब्यूरोक्रेट्स के। तो यहाँ पर ये ऑर्डिनेंस जो है वो एक तरीके से यहाँ पर बताया जा रहा है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन के प्रोविजंस को कहीं ना कहीं वायलेट कर रही है।
फिर देखो ये जो क्वेश्चन है, एक तो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंटेड लेफ्टिनेंट गवर्नर की पावर्स और दूसरी तरफ स्टेट गवर्नमेंट जो इलेक्ट होकर के आती है वो, तो दोनों के बीच की जो पावर स्ट्रगल है ये 2015 से चालू हो गई थी कि भाई किसके हाथ में सर्विसेज होंगी। पहले देखो सर्विसेज जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के हाथ में फाइनलाइज कर दी थी सेंट्रल गवर्नमेंट ने कि भाई लेफ्टिनेंट गवर्नर है वही सर्विसेज से रिलेटेड, जैसे ब्यूरोक्रेसी से रिलेटेड डिसीजन है वो ले पाएंगे। दिल्ली हाई कोर्ट ने फिर इस डिसीजन को अपहेल्ड किया। फिर 2018 में, ठीक, 2018 में सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली गवर्नमेंट को फेवर करते हुए कहा कि भाई यूनियन और दिल्ली गवर्नमेंट को दोनों को मिलकर के कॉपरेशन का एक सिस्टम चलाना चाहिए, बट जो कंट्रोलिंग स्फेयर है वो दिल्ली के द्वारा इलेक्टेड जो गवर्नमेंट है उसके हाथ में रहेगा। फिर 2019 में ये मुद्दा जब ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में पहुंचा कॉन्स्टिट्यूशन इंटरप्रिटेशन के लिए, तो फिर दो जजेस की बेंच फिर से कॉन्स्टिट्यूट हुई और फिर दो जजेस की बेंच ने कहा, बोला मुद्दा छोटा नहीं है, थोड़ा हैवी है, तो इस वजह से फिर पांच जजेस की बेंच के पास पहुंचा और पांच जजेस की बेंच ने 11 मई 2023 को अपना वर्डिक्ट देते हुए क्या कहा कि जी दिल्ली एनसीटी दिल्ली, एनसीटी दिल्ली के अंडर में जो भी सर्विसेज आती हैं उनके ऊपर कंट्रोल किसका रहेगा, इलेक्टेड गवर्नमेंट का। पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी फ्राइडे को National Capital Territory of Delhi amendment ordinance declare करते हुए ये कह दिया कि जी यहां पर जो सर्विसेज से रिलेटेड जो पावर एक्सरसाइज होगी वो इस अथॉरिटी के द्वारा की जाएगी और उस अथॉरिटी का नाम आपने अभी देखा ही कि जिसमें एक तो चीफ मिनिस्टर होंगे, दो ब्यूरोक्रेट्स होंगे। ठीक है जी, तो इस National Capital Civil Service Authority, ठीक है ना। तो इस तरीके से क्या हो गया कि बोले सुप्रीम कोर्ट ने जो बात बोली थी उसका आपने वायलेशन कर दिया। फिर ये बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट अभी ऑर्डिनेंस आपने डिक्लेयर कर दिया, ठीक है, अब ऑर्डिनेंस की वैलिडिटी कब तक है? ऑर्डिनेंस की वैलिडिटी तब तक है जब तक कि पार्लियामेंट का नेक्स्ट अब जो कमिंग सेशन है वो स्टार्ट हो जाए और उसके एक महीने के अंदर अंदर ये ऑर्डिनेंस पारित आप करवा लो, बिल के तौर बिल इंट्रोड्यूस करवा के पार्लियामेंट से पारित करवा लो। और वैसे देखा जाए तो ऑर्डिनेंस की लाइफ होती है सिक्स मंथ। ऑर्डिनेंस के बारे में एक बार ढंग से पढ़ लो यार आप लोग, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इस पे क्वेश्चंस आते रहते हैं, प्रीलिम्स में भी आते हैं और मेंस में भी आंसर राइटिंग में हेल्प होती है, ठीक है। तो कुल मिलाकर के बात यह है कि पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी का पॉइंट उठा करके कि चलो ठीक है कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो कानून ऑर्डिनेंस बना रही है उस ऑर्डिनेंस को फिर पार्लियामेंट से पारित करवा करके आप एक्ट बनवा लोगे, पर यहाँ पर पॉइंट क्या रहा है कि जो फाउंडेशनल प्रिंसिपल है जिसमें हम कॉन्स्टिट्यूशनल डेमोक्रेसी की बात करते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन को डिफेंड करने के लिए हमारे पास जुडिशरी है, और सुप्रीम कोर्ट ने अपनी तरफ से ये बात बोल दी कि जो सर्विसेज है उन पे कंट्रोल इलेक्टेड गवर्नमेंट का रहेगा, दिल्ली की इलेक्टेड गवर्नमेंट का रहेगा, पर उससे आप यू टर्न ले रहे हो, इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशन को आप वायलेट कर रहे हो। तो राइटर एडिटर यहाँ पर एक पॉइंट हाईलाइट कर रहे हैं, बोले यहाँ पर कहीं ना कहीं सुप्रीम कोर्ट का इंटरवेंशन फिर से एक्सपेक्टेड है, ठीक है। वैसे देखा जाए तो 11 मई का जो ऑर्डर है उसको खुद को चैलेंज किया हुआ है सुप्रीम कोर्ट में सेंट्रल गवर्नमेंट ने कि भाई आप इसको रिव्यू करो, आपने किस तरीके से ये बात कह दी कि भाई सर्विसेज के ऊपर जो दिल्ली की इलेक्टेड गवर्नमेंट है उसी का रूल चलेगा, जबकि दिल्ली जो है, दिल्ली में जो सरकार बन, मतलब दिल्ली जो है वो बेसिकली एक यूटी है, यूनियन टेरिटरी है। तो गवर्नमेंट तो यूटी के हिसाब से चल रही है सेंट्रल गवर्नमेंट, और, और दिल्ली की सरकार ये बोलती है कि भाई हम तो एक तरीके से ऑटोनॉमस बॉडी के तौर पे काम करेंगे क्योंकि हमारे यहाँ पर तो इलेक्शंस होते हैं। तो यही एक अपने आप में बहुत बड़ा एक कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक है। तो आप मेरे कहने पे वो वीडियो ज़रूर देख लेना जिसका लिंक टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर्ड है, ठीक है ना। आगे चलते हैं। फिर नेक्स्ट देखो आर्टिकल प्रताप भानु मेहता जी के द्वारा लिखा हुआ आर्टिकल है, सेम कंटेक्स्ट है। तो इनका ये कहना है, देखो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने ये साफ साफ कह दिया था कि भाई एनसीटी का जो केस है उसमें दिल्ली की गवर्नमेंट के हाथ में पावर रहेगी सर्विसेज को कंट्रोल करने से संबंधित। तो बोले ये चीज़ कहीं ना कहीं कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस का वायलेशन है जो जो पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग नहीं चल रही है और उस टाइम पे ऑर्डिनेंस डिक्लेयर करवा करके और फिर बाद में आप ये काम करवाना चाहते हो। फिर राइटर बोलना चाह रहे हैं यहाँ पर कि देखो जस्टिफिकेशन कुछ दिखता नहीं है यहाँ पर, क्योंकि जो प्रपोज लेजिस्लेशन है वो आप प्रॉपर पार्लियामेंट में भी तो ला सकते थे। एक ये ऑब्जेक्शन भी किया जा रहा है, मतलब कुछ हफ्तों के बाद में आपका मानसून सेशन स्टार्ट होने वाला है, तो आप ये बताओ इतनी क्या जल्दबाजी पड़ी थी कि आपने जल्दी से ऑर्डिनेंस डिक्लेयर किया? पहला सवाल तो ये उठा रहे हैं। दूसरा ये कि जो लोग दिल्ली के लाखों करोड़ों लोग हैं, बोले ये लोग जब वोट दे करके एक इलेक्टेड गवर्नमेंट को भेज रहे हैं तो उनकी आपने वोटिंग के ऊपर सवाल उठा दिया कि भाई आपके द्वारा इलेक्टेड गवर्नमेंट को हम पावर नहीं देंगे। तो ये दो बड़े सवाल यहाँ पर उठाए जा रहे हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के इस मूव पे। इसके अलावा ये भी कह रहे हैं कि आर्टिकल 370 को भी जब एब्रोगेट किया गया था तो उस टाइम पर भी यूनिलैटरल एक्शन लिया गया था, जम्मू कश्मीर के लोगों से बिल्कुल भी नहीं पूछा गया, ठीक है। और हम जिस फेडरलिज्म की बात करते हैं, जिसको हम हमारे कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिक स्ट्रक्चर का पार्ट कंसिडर करता है सुप्रीम कोर्ट, बार बार इस चीज़ को बोला जा चुका है, तो बोला ये एक प्रोविज़न कहीं ना कहीं अंडर थ्रेट है, ठीक है। कि बोला सेंट्रल गवर्नमेंट में कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आती है वो पावर इस तरीके से एक्सरसाइज करती है जिससे कि अगर सेंट्रल गवर्नमेंट में कोई एक पॉलिटिकल पार्टी रूल कर रही है और उसके ऑपोजिशन में कोई दूसरी पार्टी अगर खड़ी है कहीं स्टेट में, तो उनकी पावर्स को अंडरमाइन करने के एफर्ट्स यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर बोला सेंट्रलाइजेशन का एस्पेक्ट ज़्यादा देखने को मिल रहा है, फेडरलिज्म कॉम्प्रोमाइज़ होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो ये एक दो पॉइंट्स यहाँ पर ऐड और कर दिए हैं। अगला आर्टिकल है सीट एट द टेबल. देखो आर्टिकल को लिखा गया है शगुन सबरवाल और सौम्या स्वामीनाथन जी के द्वारा।
देखो यहाँ पर मुद्दा ये है कि क्लाइमेट चेंज एक रियलिटी है और इस रियलिटी को टैकल करने के लिए हमें वल्नरेबल सेक्शन को आगे लाना होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो नुकसान होता है किसी भी त्रासदी का, किसी भी डिजास्टर का, तो वो वल्नरेबल सेक्शन को होता है। तो यहाँ पर कोटेशन से स्टार्ट होती है बात, ये कोटेशन आप लिख सकते हो, विमेन एम्पावरमेंट या women participation in mainstream. Costa Rica के डिप्लोमेट क्रिस्टियाना फिगरेस, इन्होंने एक बार कहा था, बोला अगर हम देखें तो विमेन जो है, विमेन जो है उनका पार्टिसिपेशन जो है वो बोर्ड रूम में या हाई लेवल पोजीशंस में बहुत कम देखने को मिल रहा है। ये जो प-, उनका पार्टिसिपेशन है ये राइज होना चाहिए अगर हम चाहते हैं कि सही डिसीजन और सही तरीके से लिया जाए जिसमें एक जेंडर पार्टिसिपेशन प्रॉपर हो, तो बोला विमेन का पार्टिसिपेशन हाई लेवल पे होना चाहिए। आप खुद देखो कि एक विमेन जो होती है, एक वुमन जो होती है, वो फर्स्टली अपने बच्चे को पालती है। बायोलॉजिकली उनमें एक ये कहते हैं ना कि एक, एक मतलब उनका डेवलपमेंट इस तरीके से होया हुआ रहता है कि वो एक मदरली बिहेवियर रखती हैं। और आज जिस तरीके से हम जिन परिस्थितियों कर रहे हैं वहाँ पर एक मदरली बिहेवियर की ही ज़रूरत है। ओके, साथ में ये बताया जा रहा है कि अगर डिसीजन स्टूपिडली लिया जाए तो ऐसे में बोला हम 50% ह्यूमन पोटेंशियल को अगर एक्वायर ना करें तो चलेगा। इसका मतलब ये कि वुमेन जो हैं उनका रिप्रेजेंटेशन हाई लेवल या फिर जो भी टॉप लेवल के डिसीजन मेकिंग सिस्टम्स हैं उनमें उनका पार्टिसिपेशन हमें राइज करना होगा। तो ये कोटेशन आप याद रख लेना भाई, काम आ जाएगी आपको। अब देखो 2015 में पेरिस क्लाइमेट चेंज एग्रीमेंट हुआ। टारगेट ये कि प्री इंडस्ट्रियल इरा के कंपैरिजन में हमें ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के एंड तक 1.5 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर ज़्यादा नहीं जाने देना। रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि 1.15 degree centigrade temperature already rise हो चुका है। और कल परसों हमने देखा भी था कि वर्ल्ड मेटेरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा जो रिसेंटली रिलीज रिपोर्ट है उसमें ये कहा गया है कि आने वाले 4 सालों में से एक साल ऐसा होगा जहां पर हमें टेम्परेचर 1.5 डिग्री से भी ज़्यादा फील होगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि हम क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल नहीं कर पा रहे हैं। तो बोले जो चीज़ हम चाहते हैं वहाँ पर अगर हमें ब्रेक थ्रू नहीं मिल रहा है तो कमियों को रेक्टिफाई करना ज़रूरी है। तो कमी यहाँ पर बताई जा रही है कि विमेन रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है, उसको हमें बढ़ाना होगा। देखा जाए तो हमारे यहाँ पर विमेन रिप्रेजेंटेशन को राइज करने के लिए ना तो प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर है और ना ही आप दूसरी तरफ देखो तो डोमेस्टिक केयर के चलते अनइक्वल बर्डन भी देखने को मिलता है, फिर वो और कॉमन इश्यूज में पार्टिसिपेट नहीं कर पाती हैं। ज़्यादातर परेशानी लो और मिडिल इनकम कंट्रीज़ में देखने को मिलती है, जहाँ पर फूड, फॉडर, वाटर इनकी व्यवस्था करने में औरतें दूर दूर से अपनी व्यवस्था करके लेके आती है, जंगल में जाना है, पानी लेकर के आना है। और उसके साथ साथ में जो लड़कियां स्कूल जाती हैं वो अपनी माँ की सहायता करने के लिए फिर स्कूल भी छोड़ देती हैं, तो इसकी वजह से एजुकेशन फिर फर्दर जनरेशन्स की नहीं हो पाती। तो बोले ये कहीं ना कहीं बहुत एक विशियस साइकिल चल जाता है जिसकी वजह से वुमेन एम्पावरमेंट नहीं हो पाता और उनका पार्टिसिपेशन प्रॉपर नहीं होने की वजह से हमें प्रॉपर आउटपुट भी नहीं मिल पाता किसी भी टारगेटेड, अगर हम किसी भी गोल के पीछे पड़े हैं तो। ठीक है जी। अब देखो डेवलपिंग कंट्रीज में रिसोर्स एक्सेस जितना मेंस के लिए अवेलेबल है उतना वुमेन के लिए अवेलेबल नहीं है। एवरेज यहाँ बताया जा रहा है कि ट्वेंटी लैंड, लैंड होल्डिंग की अगर बात करें तो उसमें केवल ट्वेंटी परसेंट ही ऐसी लैंड होल्डिंग है जिस पे ऑनरशिप वुमेन की है। इसके अलावा नॉर्थ अफ्रीका, वेस्ट एशिया और सब सहारन अफ्रीका की बात करें तो ये एरिया, मिडिल ईस्ट की बात कर लो मोटी मोटी, ठीक है, मिडिल ईस्ट में अगर मोटी मोटी बात करें तो वहाँ पर विमेन का बहुत बुरा हाल रहता है। आप सेक्स रेशियो भी देखो बहुत बेकार है, ठीक है। कतर का हाल है सौ मेल्स के कंपैरिजन में वहाँ पर फीमेल है थ्री फिफ्टी वन या फोर हंड्रेड के लगभग। अब आप खुद देख लो कि कितना ज़्यादा स्क्यूड जो है वो वहाँ का सेक्स रेशियो है। तो बोले ये चीज़ शो क्या करती है कि वुमेन बहुत ज़्यादा वल्नरेबल है, ठीक है। अब जब कभी भी कोई क्राइसिस आता है, ठीक है, तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम में भी वुमेन रहती है। क्यों? क्योंकि उनके साथ में एक तो लॉन्ग स्टैंडिंग इनइक्वालिटी, इसका मतलब लंबे समय से उनको रिसोर्स एक्सेस नहीं होती है, इन्फॉर्मेशन उनके पास में नहीं होती है, ना उनके पास में मोबिलिटी का इतना स्कोप रहता है। तो इस वजह से जब कभी भी कोई भी प्रॉब्लम आती है, कोई भी डिजास्टर आती है, तो उसमें सबसे ज़्यादा नुकसान वुमेन सेगमेंट का ही देखने को मिलता है। क्लाइमेट डिजास्टर आज देखो, हेल्थ बिगड़ रही है लगातार, मैटरनल और चाइल्ड हेल्थ है वो डिक्लाइन कर रही है, क्योंकि सीधी बात है खाना पीना अगर हेल्दी नहीं होगा तो बच्चे भी बीमार, बच्चे बीमार तो माँ वैसे उन पर ध्यान देती देती बीमार हो जाती है। तो इस चक्कर से क्या होता है कि ये वल्नरेबल सेक्शन और वल्नरेबल हो जाता है। और ये बताया जा रहा है कि चाइना, इंडिया, फ्रांस ये ऐसे कंट्रीज़ हैं जहाँ पर हीट वेव की वजह से डेथ्स होंगी ज़्यादा या फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने वाली है। बांग्लादेश और फिलीपींस में ट्रॉपिकल साइक्लोन की वजह से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी और इनका ज़्यादा असर किस पे पड़ने वाला है, वुमेन पे। तो ये चीज़ यहाँ पे देखने वाली है। फिर बताया जा रहा है कि यूएन के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग देखा जाए, ठीक है, तो वर्ल्ड में जो भुखमरी या फिर कुपोषण का जो प्रॉब्लम है, हंग, हंगर और मालनरिशमेंट का, तो उसमें ज़्यादातर कौन है, सिक्सटी परसेंट तो वुमेन है। अब आप देख लो हालात क्या हो रहे हैं। इसके अलावा IFPRI, international food policy research institute, उसके द्वारा एस्टिमेट क्या लगाया गया है कि दो हज़ार पचास तक, दो हज़ार पचास तक वन पॉइंट टू मिलियन बच्चे जो हैं वो स्टंटेड होंगे, मतलब उनकी उम्र के साथ में हाइट नहीं बढ़ेगी और उनमें ज़्यादातर जो असर पड़ेगा वो पड़ेगा लड़कियों पे।
क्योंकि उनको फूड, हेल्थ केयर और एजुकेशन तीनों में कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। और जब लड़कियां अगर प्रॉपर एजुकेशन या हेल्थ नहीं मेंटेन कर पा रही हैं तो उस केस में फिर जब एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स होंगे तो उसकी वजह से फिर वही बात है, शरीर ही कमज़ोर हो तो फिर बच्चे कैसे पैदा होंगे प्रॉपर, है ना। तो ऐसे में फिर स्टिल बर्थ की प्रॉब्लम होने लग जाएगी, पेट में बच्चे हैं वो बीमार होने लग जाएंगे या उनकी डेथ हो जाएगी, राइट। इसके अलावा देखा जाए तो वेक्टर बॉर्न डिजीज़, मच्छरों से फैलने वाली बीमारियाँ, बोले ये हमें फिर रिजल्ट के तौर पे देखने को मिलेगी। दूसरी तरफ वुमेन जो है उन्होंने बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। यहाँ पर केस आ रहा है कोमाला पुजारी का। बोले 2003 में एक इक्वेटर, इक्वेटर इनिशिएटिव स्टार्ट होता है उड़ीसा में, जिसमें जयपुर और कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में, कोरापुट डिस्ट्रिक्ट में पैडी कल्टीवेशन के लिए रेस जो चल रही थी उसको हटा करके इन्होंने क्या प्रोविजन की, मतलब एक कहते हैं ना कि तरफदारी किया, सपोर्ट किया कि हमें नेचुरल फार्मिंग मेथड्स पे रिलाई करना चाहिए। तो ऑटोमेटिकली आप देखो कि जब एनवायरनमेंट को अंडरस्टैंड करो, उसके अकॉर्डिंग अगर आप एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस करो बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करते हुए, तो वो तो देखो बेनिफिट लॉन्ग टर्म में देगा। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से आप खुद देखो कि कितना इंपॉर्टेंट इन्होंने इक्वेटर, इक्वेटर इनिशिएटिव अवार्ड जीता था बेसिकली बायोडाइवर्सिटी कंजर्वेशन के लिए कोमाला पुजारी ने। तो आप खुद देखो कि नेचर से रिलेटेड कौन ज़्यादा सेंसिटिव है या नेचर से रिलेटेड एक्शंस में। तो बोले इस चीज़ को अगर आप इन एक्सपीरियंसेस को आप टॉप लेवल डिसीजन मेकिंग में इंक्लूड नहीं करोगे तो फिर कहाँ आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं, केवल बातें ही बातें होती रहेंगी। फिर ये बताया जा रहा है कि इंडिजीनस कम्युनिटी में, इंडिजीनस कम्युनिटी के जो लोग होते हैं, लोकल्स, ट्राइबल लोग, ठीक है, किसी भी एरिया के नेटिव लोग, उनको हमेशा ये पता है कि नेचर का क्या बिहेवियर है और उस नेचर के अकॉर्डिंग ही वो चलते हैं। जैसे आप ह्यूमन ज्योग्राफी में, फंडामेंटल्स ऑफ ह्यूमन ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा, नेचुरलाइजेशन ऑफ ह्यूमन रहता है वहाँ पर, ठीक है, एनवायरमेंटल डिटर्मिनिज्म होता है, इससे एनवायरमेंट को इतनी प्रॉब्लम नहीं होती है। तो बोलो वो बहुत अच्छे से समझते हैं और उनमें भी मेन है वुमेन, क्योंकि वो डील करती है कि भाई कहाँ से लेकर के आना है पानी, कहाँ से खाने पीने की चीज़ें मिलेंगी, वो निकलती है जंगल में। तो बोलो उनका पार्टिसिपेशन ही नहीं होगा तो फिर आप कहाँ है कि क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करने की बात करते हो, ठीक है। फिर बताया जा रहा है कि जहाँ जहाँ जिन जिन कंट्रीज में फीमेल रिप्रेजेंटेशन पार्लियामेंट में ज़्यादा है, बोलो वहाँ पर आप देखो कि इंटरनेशनली जो एनवायरनमेंट को लेकर के जो एग्रीमेंट्स हैं उनका प्रॉपर मैनर में इंप्लीमेंटेशन हो रहा है। इवन जहाँ पर वुमेन लीडरशिप होती है वहाँ पर एक पॉजिटिव कोरिलेशन देखने को मिलता है कि एक तरफ तो एनवायरनमेंट से रिलेटेड लॉज क्या बने हैं, क्या उनमें टारगेट है एमिशन को कंट्रोल करने के लिए और कितना वो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, और उसको ट्रांसपेरेंटली पब्लिक डोमेन में रिलीज भी करते हैं वो डेटा को कि हाँ जी हमने इतना कुछ कर दिया। बोले ये सारी चीज़ें क्या शो करती हैं, बोले women representation should be increased. ठीक है जी, आज one fifth of major corporation मतलब प्राइवेट कंपनियों की बात भी करें तो उन्होंने बोल तो दिया, मतलब 20% के लगभग प्राइवेट कंपनियों ने कि हम 2050 तक जो हैं वो नेट जीरो हो जाएंगे। इसका मतलब कार्बन एमिशन हमारा जितना होगा उतना ही हम कैप्चर करने की व्यवस्था भी कर देंगे।
पर वही चीज़ है कि वहाँ पर वुमेन रिप्रेजेंटेशन अगर प्रॉपर नहीं होगा तो फिर अगेन वही अकाउंटेबिलिटी नहीं रह पाएगी। वुमेन जो है वो कहीं ना कहीं एक वही है motherly behaviour point of view से चलने का तरीका, कि आप समझते हो कि हाँ भाई अगर ये चीज़ कर दी जाएगी तो इसका नुकसान हमें फ्यूचर में कितना होगा। तो अगर वो नुकसान को और फ़ायदे को आप दिमाग में लेकर के चलोगे तो आराम से काम बढ़िया ही होता है। तो ये पॉइंट्स यहाँ पे हाईलाइट किए गए हैं राइटर्स के द्वारा। ठीक है, आगे नेक्स्ट चलते हैं। फिर अगला आर्टिकल है animal spirits are hushed and elusive. Animal spirit का मतलब ये हो गया कि मुझे कहाँ फायदा मिल रहा है, वो वाला पॉइंट है, मैं उधर ही मुंह कर लूंगा। तो ईशान बख्शी जी का ये कहना है कि इंडिया में इन्वेस्टमेंट जो है वो बहुत स्लो चल रहा है। 2011-12 में जीडीपी के कंपैरिजन में जो इन्वेस्टमेंट आता था वो था 34.3%, जो कि 2020-21 में घट करके हो गया 27.3%। ये जो घटने का ट्रेंड है, ये जो घटने का ट्रेंड है, ये घटने का ट्रेंड 2020-21 तक इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि पेंडेमिक ईयर था ये, ठीक है, और पेंडेमिक में आपको पता है इंटरनेशनली या नेशनली इकोनॉमिक एक्टिविटीज रुक गई थी। फिर दूसरा पॉइंट यहाँ से पिक कर रहे हैं, बोले 2014 से लेकर के 2020-21 के साल के बीच की अगर बात करें तो इसमें केवल पेंडेमिक ईयर को अगर हटा दें तो फिर भी पॉजिटिव ग्रोथ देखने को मिली कि हाँ इन्वेस्टमेंट थोड़ा राइज हुआ। इसका मतलब ये हुआ कि 2011 से लेकर के 2021 के बीच में ओवरऑल देखा जाए तो ये डिक्लाइनिंग ट्रेंड था, पर 2011 से 2014 के बीच में जो इन्वेस्टमेंट की ग्रोथ थी वो थी कम। फिर 2014 से वापस से बढ़ती है, पर 2020-21 में पेंडेमिक की वजह से फिर से रुक जाती है। अब देखो हमारे यहाँ पर ज़्यादा जो इन्वेस्टमेंट में कमी आ रही है वो किसकी तरफ से है? वो आ रही है प्राइवेट सेक्टर, जिसमें कॉरपोरेट हाउसेस, कंपनियां और हाउस होल्ड, हमारा, हमारा इन्वेस्टमेंट लोकल, ठीक है, दोनों में कमी आ रही है। और दूसरी तरफ पब्लिक सेक्टर इन्वेस्टमेंट की बात करें, चाहे सेंट्रल गवर्नमेंट हो, स्टेट गवर्नमेंट हो, पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेज हो, इन्होंने फिर भी अपना कैपिटल एक्सपेंडिचर के नाम पे पैसा खर्च किया है। पर दूसरी तरफ देखा जाए तो प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट जो है वो स्लो चल रहा है। यहाँ पर ये पता नहीं offset by slower pace of public sector क्यों बोला, I don't know, पर यहाँ पर ये प्राइवेट सेक्टर का इन्वेस्टमेंट है वो डाउन जा रहा है। Manufacturing, electricity, gas, water supply, construction, हर सेगमेंट में अगर देखा जाए तो ओवरऑल, ओवरऑल एक तरफ तो आप पकड़ो कि सर्विस सेक्टर में कितना इन्वेस्टमेंट जा रहा है और दूसरी तरफ आप ये देखो कि कितना जा रहा है इन सेगमेंट्स में, manufacturing, electricity, gas, water supply. तो सर्विस सेक्टर में ज्यादा इन्वेस्टमेंट जा रहा है, ठीक है। ओवरऑल इकोनॉमी में प्राइवेट सेक्टर का अगर इन्वेस्टमेंट देखा जाए तो आप मोटा मोटा देखो कि सर्विस सेक्टर में 141% की ग्रोथ देखी गई है, राइट। जबकि इन सेक्टर्स की बात करें, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, इलेक्ट्रिसिटी सेगमेंट की बात कर लो, ओके, गैस की बात, इलेक्ट्रिसिटी 7% से राइज हो रहा है, राइट, कंस्ट्रक्शन 25% से, मैन्युफैक्चरिंग 73%, बोले ये बहुत कम है, जबकि सर्विस सेक्टर 141% ग्रो कर गया।
इन्वेस्टमेंट में कमी आने का एक कारण है हाउस होल्ड सेक्टर में भी प्रेशर। भाई सीधी बात है, जिस तरीके से आज के हालात देखे जाएं तो आज ज़्यादातर लोग किस में पैसा इन्वेस्ट करते हैं? अपने घर लेने के लिए, कार लेने के लिए, अपनी बेसिक नीड्स को पूरा करने के लिए। ऐसा नहीं कि कुछ छोटा मोटा इन्वेस्ट कर करके कोई कंपनी खोल ली जाए, कोई एमएसएमई स्टार्ट कर ली जाए, क्योंकि ज़्यादातर जो इन्वेस्टमेंट है वो ड्वेलिंग्स के लिए जा रही है। रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर रहे हैं ज़्यादातर, और रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना कोई ज़्यादा बड़ी चीज़ नहीं है। इन्वेस्टमेंट मैन्युफैक्चरिंग में होता है ना, तब जा कर के वो जॉब क्रिएट करता है, ठीक है ना। नहीं तो आप क्या करते हो, पैसे से पैसा बनाने की कोशिश करते हो, जॉब कहीं पे क्रिएट हो नहीं रही है। हाँ, या फिर आप कोई बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी में इन्वेस्ट कर दो तो भी आपका एक वो होता है, पर अभी इन्वेस्टमेंट इतना अच्छा चल नहीं रहा। हम पीछे बहुत बार डिस्कस भी कर चुके हैं कि भाई बैंकों के ऊपर जो एनपीए का लोड था वो कम हुआ है, या फिर ये कह दो कि जो प्राइवेट सेक्टर है, कॉरपोरेट सेक्टर है, उन पे जो डेट प्रेशर था, कर्जे का जो लोड था, वो भी बहुत हद तक कम हुआ है। तो इन्वेस्टमेंट कहीं ना कहीं अब बढ़ सकता है कि बैंक भी उधार देने के लिए तैयार है, प्राइवेट सेक्टर भी रेडी है इन्वेस्ट करने के लिए। पर सही मायने में देखा जाए तो कॉरपोरेट्स हैं, कॉरपोरेट्स हैं वो तो इंडस्ट्री और सर्विस सेक्टर में इन्वेस्ट करें, हाउस होल्ड सेक्टर है वो इनफॉर्मल इकोनॉमी में इन्वेस्ट करे, पर ये जच नहीं रहा है कि इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा। चाहे परिस्थितियां सुधर गई हैं बैंकों की और कॉरपोरेट हाउसेस की, पर इन्वेस्टमेंट बढ़ेगा अभी तक डाउट है। क्यों है? इसके पीछे है फाइनेंशियल टाइटनिंग। वो टाइटनिंग कैसे है? देखो, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के द्वारा पिछले एक साल के अंदर लगभग 250 बेसिस पॉइंट रेपो रेट को बढ़ा दिया गया। रेपो रेट का मतलब आप जानते हो, जिस पे आरबीआई के द्वारा बैंकों को लोन दिया जाता है, जिस रेट पे, जिस इंटरेस्ट रेट पे, तो वो रेपो रेट होती है। तो उसमें आप देखो कि 250 बेसिस पॉइंट आपने इंटरेस्ट रेट बढ़ा दी। 250 बेसिस पॉइंट का मतलब क्या? ढाई परसेंट, ठीक है जी। तो आपने इतना रेट बढ़ा दिया, इसका नतीजा क्या हो रहा है कि लोगों को लोन लेने में प्रॉब्लम, और लोन लेने में प्रॉब्लम आ रही है, और ले भी रहे हैं तो वो लोन उनको महंगा पड़ रहा है। तो लोन चाहे देने में बैंक रेडी है, पर इंटरेस्ट रेट ज़्यादा होने की वजह से लोन नहीं लिए जा रहे, और लोन अगर नहीं लेंगे तो सीधी बात है इन्वेस्टमेंट कहाँ से आएगा। इसके अलावा कोई भी कॉरपोरेट हाउस में या फिर कहीं पर भी सरकारी सिस्टम में आप अगर इन्वेस्ट करना चाहो तो आप वहाँ पर बॉन्ड खरीदते हो, तो 91 डेज के लिए जो ट्रेजरी बिल्स इशू किए हुए हैं गवर्नमेंट ने, उनका देखो कि रिटर्न कितना मिल रहा है। पहले 3.98% मिलता था 2022 उन-, 29 अप्रैल को, अगर एक साल पहले की बात करें, और आज उसी पे रिटर्न 6.9% तो हो गया। इसका मतलब क्या हुआ जी? भाई सीधी बात है, लोग इन्वेस्ट कर ही नहीं रहे हैं। क्यों? क्योंकि सीधी बात अगर इन्वेस्ट करते तो ये कम इंटरेस्ट, कम जो रिटर्न मिल रहा था 3.98% उसमें ही काम चल जाता। पर गवर्नमेंट पैसा अट्रैक्ट करने के चक्कर में क्या कर रही है, इन ट्रेजरी बिल्स के ऊपर जो इन्वेस्टर्स को रिटर्न मिलता है उसको बढ़ाने की कोशिश कर रही है कि पैसा आए, पर पैसा अभी भी नहीं आ पा रहा है। तो एक तो देखो कि ये शॉर्ट टर्म जो इन्वेस्टमेंट है ये पड़ रहा है महंगा। वहीं पर 10 साल की जो गवर्नमेंट सिक्योरिटी की बात करें उसकी यील्डिंग 7.15% से घट करके 7% पे आ गई। इसका मतलब क्या हुआ कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट तो आ रहा है पर शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट नहीं आ रहा है गवर्नमेंट के पास में। दूसरा, कॉर्पोरेट हाउसेस की बात करें तो उनके पास में भी, उनको भी seven two point five to seven point seven five percent तक का रिटर्न देना पड़ रहा है, तब जाकर के उनके बॉन्ड जो है मार्केट में बिक रहे हैं। तो इस डेटा से क्या कंक्लूजन निकल रहा है, आप खुद देखो कि शॉर्ट टर्म जो पैसा जरूरत पड़ती है, जो वर्किंग कैपिटल के लिए रिक्वायर्ड होता है कि काम करवाना है, छोटे मोटे बिल विल और ये पे करना है, कुछ भी कर लो, मान लो आप इन्वेस्टमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो बोलो उसके लिए तो पैसा उधार लेने में आ रहा है जोर, और लॉन्ग टर्म के लिए पैसा उधार लेने में आ रहा है कमजोर। पर सही बात तो यह है ना कि ऑपरेशंस आज के टाइम पे परफॉर्म करने तो आपको चाहिए वर्किंग कैपिटल, और वर्किंग कैपिटल के लिए आपको चाहिए होती है शॉर्ट टर्म बोरोइंग, और शॉर्ट टर्म बोरोइंग पड़ रही है महंगी। तो बोला इस वजह से क्या हो रहा है, तो गवर्नमेंट के हाथ में पैसा और प्राइवेट सेक्टर के हाथ में पैसा जो है वो जल्दी से नहीं आ पा रहा है। ठीक है, जबकि दूसरी तरफ इन्वेस्टमेंट की बात करें, कैपिटल इन्वेस्टमेंट, मशीन, इंफ्रास्ट्रक्चर ये डेवलप करने की, तो बोला उसके लिए तो प्राइवेट सेक्टर वैसे ठंडा पड़ा है, वो ये देख रहा है कि कहीं पे अगर रिटर्न अच्छे मिलने लग जाए, रिटर्न का मतलब कि एन मतलब इकोनॉमी में कैसा माहौल बन रहा है, डिमांड है कि नहीं। अब डिमांड की बात करी जाए तो सीधी बात है, लोगों ने घर ले लिए, घर ले लिए तो वो ब्याज भी अपना जो ईएमआई है वो दे दे करके उनके पास पैसा बचता नहीं है, तो वो कुछ खरीदारी एक्स्ट्रा कर नहीं पाते हैं। तो इस तरीके की इक्वेशन क्या शो करती है कि मुश्किलें अभी भी बनी हुई है। होम लोन की इंटरेस्ट रेट देखो आप, एसबीआई की सवा नौ से सवा दस परसेंट चल रही है, एचडीएफसी की साढ़े आठ से साढ़े दस परसेंट के लगभग चल रही है। तो बोले ये कहीं ना कहीं बर्डन क्रिएट कर रहा है हाउस होल्ड पे, और हाउस होल्ड अगर पैसा ही खर्च नहीं करेगा खरीदारी में तो कॉर्पोरेट इन्वेस्ट क्यों करेगा। तो इस तरीके से ये तो हो गया आपका मॉनेटरी पॉलिसी का। बोले इसके अलावा कॉर्पोरेट इन्वेस्टमेंट पे कई और फैक्टर्स भी हैं जो अपना इम्पैक्ट डालते हैं। कैसे? मान लो कोई छोटी कंपनी है, वो अगर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है तो बड़ी कंपनियां जिनके पास में पैसा है तो वो उनको क्या कर लेती है, टेक ओवर कर लेती हैं और खुद में मिला लेती हैं। ये हाल हो रहा है अभी। इसका मतलब ये कि पुरानी कंपनियों को टेक ओवर करने का काम जो है वो ज़्यादा हो रहा है बजाय कि न्यू इन्वेस्टमेंट। इसका मतलब फ्रेश इन्वेस्टमेंट में जो है वो कमी आ रही है। इंसॉल्वेंसी एंड बैंक्रप्सी कोड के तहत जो कंपनियां बैंकरप्ट हो रही हैं उन कंपनियों को बड़ी कंपनियों के द्वारा टेक ओवर किया जा रहा है। इस तरीके का इन्वेस्टमेंट ज़्यादा देखने को मिल रहा है। इसका मतलब एक तरीके से फाइनेंशियल इनइक्वालिटीज बढ़ रही हैं कॉर्पोरेट हाउसेस के बीच में। फिर बाद में बताया जा रहा है कि ऑपरेशनल रिस्क भी बहुत ज़्यादा है, जैसे लैंड लेना, ज़मीन अगर आप इन्वेस्ट करते हो कहीं पर भी तो आपको ज़मीन चाहिए होती है। सप्लाई चेन डिसरप्शन, आज इंटरनेशनली देखो क्या प्रॉब्लम आ रही है, आपको पता है। हम कुछ बेचना भी चाहते हैं तो कहाँ बेचें भाई, हम बोलते हैं एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ग्रोथ हमें करनी है, तो भाई एक्सपोर्ट ओरिएंटेड ग्रोथ के लिए इंटरनेशनल मार्केट में डिमांड भी तो हो, हम बेचेंगे कहाँ।
यूरोप वैसे ठंडा पड़ा है, यूएस है वो उस तरीके से अपने इकोनॉमिक क्राइसिस में फंसा पड़ा है। इसके अलावा करेंसी रिस्क बनी रहती है। आप देखो रुपी है कितना डेप्रिशिएट हो गया, तो इस वजह से हम कुछ भी खरीदते हैं इंटरनेशनल मार्केट से, इंपोर्ट करते हैं, तो उसको हमें फाइनेंस भी तो करना पड़ेगा, रिटर्न भी तो करना पड़ेगा पैसा, वो हमारे लिए बर्डन वाली है। Business risk, domestic demand, global demand है वो रुकी पड़ी है। पॉलिटिकल रिस्क, हर तरफ लड़ाइयाँ चल रही हैं, इंस्टेबिलिटी बनी हुई है। इसके अलावा जो हॉस्टाइल टेक ओवर्स है, छोटी कंपनियों को बड़ी कंपनियां टेक ओवर कर रही हैं, तो बोले ये बहुत सारे चैलेंजेस हैं। तो ग्लोबल और डोमेस्टिक डिमांड जब तक प्रेशर में है तब तक हम ये एक्सपेक्ट करें कि जी प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्ट करेगा नया कुछ, तो उस पर डाउट आता है, क्योंकि उनको जो एनिमल जो उनकी स्पिरिट है ना वो फुलफिल नहीं होती। और प्राइवेट सेक्टर तो देखो जी बेनिफिट के लिए काम करता है, तो बेनिफिट रिटर्न ही नहीं मिलेगा, तो बोले ये कहीं ना कहीं डाउट वाली बात है कि क्या नया इन्वेस्टमेंट होगा। तो इस तरीके से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट जो है वो रुका पड़ा है। और गवर्नमेंट जो कैपिटल एक्सपेंडिचर कर रही है वो इसीलिए कर रही है कि एक माहौल बने, एनवायरनमेंट बने कि जी गवर्नमेंट खुद अगर अकोमोडेटिवली या एग्रेसिवली इन्वेस्ट कर रही है पैसा, तो प्राइवेट सेक्टर को पीछे नहीं रहना चाहिए, ठीक है ना। तो इस डिस्कशन में इतना ही है। Thank you.